हेलो फ्रेंड्स, और आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं अच्छे होंगे। Mamta Tiwari official channel में आप लोग का मोस्ट welcome है। कमेंट में बताना कैसे हुआ आप लोग। अगर आप लोगों को वीडियो हमारी पसंद आए तो सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट में बताना कैसी लगी वीडियो। तो हम जा रहे थे भरवा करेला बनाने, तो हम सोचे आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। ये काफ़ी दिन की वीडियो है, जैसा कि आप लोग जानते हैं इस समय जो है यूट्यूब पे वीडियो बहुत कम हमारी अपलोड हो रही है क्योंकि मन नहीं लगता है। तो इधर हमने खड़ा धनिया लिया था, यानी साबुत बोलते हैं delhi में तो, और कलौंजी लिया था और सौंफ, ये सारा बारीक मतलब भून लिया था थोड़ा सा। उसके बाद इसको बारीक पीस लिया था। इसमें थोड़ा सा नमक और खटाई पाउडर, या आपके घर में खटाई हो तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं, और नहीं तो अमचूर जो होता है खट्टा, उसको थोड़ा सा डाल दीजिए। और सारे मसाले को मिक्स करके करेला का छिलका उतार के उसको बीच से फाड़ के और इसमें सारा नमक डाल के भर दीजिए। ऑयल हम रख दिए थे, गरम हो गया था। फिर उसके बाद इसमें हम भरवा करेला जितना भर के तैयार किए थे सारा हमने इसमें ऑयल में डाल दिया था। आप लोग कैसे बनाते हो कमेंट में ज़रूर बताना। जैसे कि हम हम वीडियो हम ही बनाते हैं, हम ही एडिट करेंगे, हम ही अपलोड करेंगे, सारा हम ही को करना रहता है। तो एक हाथ से हमने मोबाइल पकड़ा था, उसके बाद जो है और दूसरी हाथ से हम एक ही करेले उठा के कढ़ाई में डाल रहे थे। तो सभी हम ही को करना पड़ता है। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा हाई फ्लेम करके ढक देंगे थोड़ी देर बाद, उसके बाद थोड़ी देर के लिए। उसके बाद थोड़ी देर बाद इसको हम दोबारा से लो फ्लेम करके और करेला जितना भी है उसको हम दूसरी साइड पलट देंगे ताकि अच्छे से करेला हमारा पक जाए। आपको इसको हाई फ्लेम करके नहीं पकाना है, और तो अगर धी धीमा करके पकाएंगे तो करेला खूब गोल्डन ब्राउन बन के रेडी होगा और खूब अच्छे से पक के रेडी होगा। हाई फ्लेम पर रख देंगे तो आप करेला पक तो जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा। तो कुछ इसी टाइप का हमारा करेला पक रहा था जो हम आपको बीच बीच में दिखा दे रहे हैं। तो फल इसको करेला बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बहुत आप स्पीड में नहीं बना सकते, नहीं तो कच्चा रह जाएगा। तो भर भरवा करेला किसको खाना पसंद है कमेंट में ज़रूर बताना।
तो वही हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे थे। कर, भरवा करेला बनाने के लिए जो है आपको करेला एकदम हरा होना चाहिए, सूखना नहीं होना चाहिए, नहीं पकता नहीं है। तो इधर हमारा करेला बनके रेडी। इधर हम बनाने जा रहे थे मिल्क शेक यानी मैंगो मिल्क शेक। तो उसके लिए हमने मैंगो कट करके रख लिया है, गिलास भी सारे रख लिए हैं, दूध लिया है हमने आधा लीटर, और काजू बादाम जो भी आपके घर में हो सारा चीनी थोड़ा सा हल्का सा डाल के हमने बारीक पीस लिया था। उसके बाद आपको देख लीजिए सारे गिलास में हमने डाल दिया है। ऊपर से डेकोरेट करने के लिए हमने थोड़ा सा सारा कट करके डाल दिया है। तो आप लोगों को कैसा लगा मैंगो मिल्क शेक कमेंट में ज़रूर बताना। इधर हम थोड़ा सा आप लोगों से बातें कर रहे हैं कि हमारी एब्रो भी थोड़ा सा ज़्यादा दिख रही है, जो अच्छी नहीं लगती वीडियो में। तो वही हम आप लोगों से बातें कर रहे थे कि जो है गर्मी इधर delhi में बहुत ज़्यादा पड़ रही थी। ये वीडियो हमारी कई दिन की है, तो इसकी वजह से मेरे दांत में भी दर्द था। तो वही हम मंदिर है पीछे हाथ जोड़ रहे थे और बता रहे थे कि हमारे दांत में भी दर्द हो रहा है, जो सही नहीं हो रहा है, अभी तक भी सही नहीं है। तो यही सब बातें हो रही थी। और हमने लिया था थोड़ा सा मकाई एक केजी, तो इसका हम सारा निकाल के जो है इसको उबाल के उसके बाद जो है हम इसको फ्राई किए थे। थोड़ा सा बारिश हुई थी, अभी लास्ट में आपको हम बारिश का थोड़ा सा रिकॉर्ड किए हैं तो वो दिखाएंगे हम, क्योंकि जब बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी तो हम छत पे नहीं गए थे, कमरे में इसको सारा निकाल रहे थे चाकू से, और निकाल के इधर हम इसको अच्छी तरह से धुल लेंगे। उसके बाद कुकर में थोड़ा सा नमक डाल के इसे हमें उबाल लेना है। हाथ में कितना लग जाता है, मेहनत बहुत होती है निकालने में। या आप इसको जो है खड़ा भी उबाल सकते हो कुकर में। इधर हमने थोड़ा सा आलू लिया था बारीक, कुछ लंबे साइज में कट किया था। अगर आपको आलू नहीं पसंद है तो आप उसको अवॉइड कर सकते हैं। इधर हरी मिर्च, प्याज और टमाटर और जो है इसको हमने सारा देखिए रख लिया था। तो वही इसको उबालने जा रहे थे कुकर में। उबाल के उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं सारा रेडी है, सारे सामान को हमने रेडी किया है, अच्छी तरह से धुल उल के तैयार कर दिया है। तो वही आप लोगों को दिखा रहे थे कि आप लोग देख लीजिए। इधर हमने कढ़ाई रख दिया है, ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा। तो जितना मकाई, इसको भुट्टा भी भुट्टा कहते हैं और मकाई भी कहते हैं, आप लोग के यहाँ क्या कहते हैं? जैसा कि हम बता दें, इलाहाबाद के हम रहने वाले हैं और delhi में रहते हैं।
तो इधर हमने जो है तेल ऑयल ऑयल हमारा थोड़ा गर्म हो गया था, इसमें हम जीरा ऐड कर दिए थे। जीरा हमारा चटक गया तो उसके बाद प्याज और मिर्च जो है तो कट करके रखे थे उसको ऐड कर देंगे और थोड़ा सा हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई भूनेंगे। उसके बाद हमने जितना भी मकाई का दाना है इसमें थोड़ा सा आलू हम इसमें ऐड करेंगे। आलू को थोड़ा सा सुनहरा होने तक भून फ्राई करेंगे उसको भी अच्छी तरह से। पहले तो एक अलग ही टेस्ट आता है। अगर आप जैसे भूंजी आलू की भुंजी वगैरह सब्जी बनाते हो, अगर आप आलू पहले कर दो तो उसमें एक अलग सा क्रंची पन आ जाता है, थोड़ा सा सुनहरा सुनहरा हो जाती है तो वो ज़्यादा टेस्ट लगती है। अगर आप लोग ऐसा कर बनाओगे तो अच्छी लगती है। तो वही हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल के उसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। जब थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तब इसमें हम जाके ऐड करेंगे मकाई के दाने को। अब हमने उबाल के जो रखा था इसको सारा हम ऐड कर देंगे। आप लोग देख सकते हो। कढ़ाई पे हमारे माइंड मत करिएगा क्योंकि कढ़ाई ऑलरेडी हम कई बार बता चुके हैं। ये कढ़ाई हम काफ़ी साफ़ करते हैं लेकिन ये साफ़ नहीं होती। तो कहीं पता किए तो ये पता चला कि इसका जो है वो जैसे जिसकी ये कढ़ाई है जिससे किस चीज़ की होती है तो वो इसका सही नहीं, इसीलिए इसके अंदर कालापन रहता है, इसी वजह से ये साफ़ नहीं होती। इधर हमारा ये पक रहा था, अच्छे से भून उठा था, तो थोड़ा सा इसमें हम हल्का सा पानी और डाल देंगे। नमक उमक नमक डाल दिए हैं। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा चला के अच्छी तरह से फिर हम इसमें थोड़ा सा नमक और मसाले डाल देंगे। मसाला आप जो पसंद करते हो डाल सकते हो, जैसा कि धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हो, चाट मसाला या अमचूर, जो आपको पसंद है आप मसाला अपने हिसाब से रख सकते हो। क्योंकि मसाले के लिए इसलिए हम नहीं बता रहे हैं कि बहुत लोगों को मसाला नहीं पसंद होता, तो आप लोग मसाला आप अपनी पसंद का रख सकते हो, लेकिन अगर मसाले के साथ बनाओगे तो ज़्यादा टेस्ट लगता है। तो इधर हमारा ये पक रहा था, थोड़ा सा भून के तैयार हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। उसके बाद हम ये देखिए पानी वगैरह अच्छे से डाल दिए थे। ये हमारा पक के रेडी हो गया है। अगर आप लोगों को पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करना। ये देखिए खूब अच्छा सा रेडी हो गया है बन के। इधर हमने डेकोरेट करने के लिए थोड़ा सा हमने इसमें हरा पुदीना डाल दिया था क्योंकि उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अगर आप लोगों को ये वीडियो हमारी पसंद आए तो कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना। उम्मीद है आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए इधर हम निकाल देते हैं प्लेट में और गर्मा गर्म चाय के साथ एंजॉय करते हैं। आइए आप लोग भी खा लीजिए। तो ये कुछ इस टाइप का कलर अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है खाने में। मेरे दांत में भी दर्द हो रहा था तो इसको बहुत लोग हैं इसे भूंज के और नमक और नींबू लगा के खाते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा कड़ा होता है तो मेरे दांत में दर्द था, तो इसी वजह से हम नहीं खाए। उसके बाद खा के हम जैसा कि बता रहे थे छत पे बारिश हो रही थी, उस दिन ठंडा मौसम था तो गए थे हम, थ्रेडिंग भी बनवा के आ गए थे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो ये छत पे हम थोड़ा सा घूम रहे थे तो वही दिखा रहे थे कि देखिए हमने थ्रेडिंग बना लिया है। और उस समय की जबकि ये वीडियो है, दांत में हमारे ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो ये देखिए पानी कितना है, आप लोग देख सकते हैं। delhi में है पायल और बिछुआ वगैरह एकदम हल्का सा काली हो जाती हैं, पता नहीं क्यों, पानी का अंतर है क्या है। इतना भी साफ करो लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। हमारे इलाहाबाद में तो पायल वगैरह काले नहीं होते हैं। आप लोग बताना कि किसका क्या कारण है जो हो जाते हैं। तो यही हमारी वीडियो एंड वही बरसात से हुई थी, क्योंकि हम बताए थे कि बारिश हो रही थी तो हम नीचे यही मकाई का वो दाने निकाल वगैरह रहे थे, क्योंकि छत पे जाने में डर लगता है, बारिश हो जो सीढ़ी पे फिसलने लगता है।